Banswada prajamandal. Banswada prajamandal से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। क्वेश्चन नंबर एक, बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष की की गई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सन 1943 में। बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना सन 1943 में की गई थी बांसवाड़ा में। उद्देश्य था डूंगरपुर प्रजामंडल की भलीभांति बांसवाड़ा क्षेत्र में भी निवासरत आदिवासियों व हरिजनों में राजनीतिक जनजागृति का प्रसार करना। श्री माणिक्य मणिशंकर नागर की अध्यक्षता थी और धूलजी भाई भावसर मंत्री बनाए गए थे बांसवाड़ा प्रजामंडल के। क्वेश्चन नंबर दो, सर्वोदय यानी सर्वोदय वाहक नामक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, चिमनालाल मालोत ने। चिमनालाल मालोत ने 1930 में वांगड़ क्षेत्र में राजनीतिक जागृति के प्रसार प्रसार हेतु शांति सेवा कुटीर की स्थापना की थी। वे सर्वोदय वाहक पत्रिका का प्रकाशन भी चिमनालाल मालोत ने ही किया था। क्वेश्चन नंबर तीन, बांसवाड़ा प्रजामंडल का सहयोगी संगठन था महिला मंडल, जिसका गठन किसने किया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, विजया भावसर ने। महिला मंडल बांसवाड़ा प्रजामंडल का एक सहयोगी संगठन था जिसका गठन करता थी श्रीमती विजया बहन भावसर, जो धूलजी भाई भावसर की पत्नी थी। बात करते हैं धूलजी भाई भावसर के बारे में। जन्म हुआ अथुर्ना बांसवाड़ा में। पत्नी थी विजया बहन भावसर, एक विधवा थी जिससे धूलजी भाई भाई भावसर ने विवाह किया था। इन्होंने अंतर्जातीय व विधवा विवाह का आदर्श आदिवासी समाज में प्रस्तुत किया और दोनों का योगदान बांसवाड़ा प्रजामंडल में महत्वपूर्ण रहा था। क्वेश्चन नंबर चार, सदत खां नामक व्यक्ति का संबंध किस प्रजामंडल से है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बांसवाड़ा से। सदत खां पर नामक व्यक्ति का संबंध बांसवाड़ा प्रजामंडल से है। बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना 1943 में हुई। सदत खां, बात करते हैं सदत खां के बारे में। बांसवाड़ा के ठाकुर थे रतन सिंह की सेवा में कार्यरत एक व्यक्ति था सदत खां। सदत खां ने बांसवाड़ा की स्थानीय जनता व सैनिकों में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह की भावना लोगों में जागृत की थी। बाद में इनकी नीतियों के कारण अंग्रेजों ने यानी सरकार, रियासत के सरकार ने इन्हें फांसी दे दी थी।
क्वेश्चन नंबर पाँच, Banswada रियासत का राजस्थान में विलय कब हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर होगा मार्च 1948 को। विलय हुआ 25 मार्च 1948 को राजस्थान संघ बनने के साथ ही। तत्कालीन शासक थे चंद्रवीर सिंह। उन्होंने राजस्थान संघ में विलय होने पर हस्ताक्षर करते समय कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। ये शासक थे चंद्रवीर सिंह Banswada के। क्वेश्चन नंबर छः, संग्राम नामक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था, यानी किसने प्रारंभ किया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने। संग्राम नामक पत्रिका का प्रकाशन भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने किया था, जो एक Banswada के निवासी थे भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी। मुंबई में सन उन्नीस सौ उनतालीस में एक प्रेस की स्थापना की थी भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने, और संग्राम नामक साहित्य पत्र एक संग्राम एक साहित्यिक पत्रि, पत्रिका थी जिसका प्रकाशन भी प्रारंभ किया था भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने। सन 1946 में मुंबई से भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी Banswada आ गए और लोगों में राजनीतिक जनजागृति का प्रसार किया और अपना विशेष योगदान दिया Banswada prajamandaal में। जी हाँ दोस्तों, कैसा लगा आपको ये सेशन हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।